हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला होंगे दोस्तों जो हम लोग शॉट्स वीडियो बनाते हैं यूटूब पर दोस्तों वह मॉनेटाइजेशन के लिए दोस्तों फायदे मन नहीं होता है फायदे मन नहीं होता है फायदे म स्क्रीन पर ले जाऊंगा और दोस्तों आपको प्रूब के साथ दिखाऊंगा कि आपका शॉर्ट वीडियो का मॉनिटाइजेशन क्यों नहीं होता है और दोस्तों आप जो एनलेटिक्स में देखते हैं वास्टाइम शॉर्च वीडियो का दोस्तों वह बिल्कुल भी तो दुस्तों अगर आप शॉर्च वीडियो बनाते हैं तो दुस्तों जी हम फाइदा तो ऐलेकर वास्टाइम नहीं weit को आपको सब्सक्राइबर का फैदा होने वाला है तो दोस्तों शुडबने आप subscriber बढनने के लिए दोस्तो वीडियो बना सकते हैं इससे आपका subscriber जो है काफी तेजी से बढ़ेगा और बाद भी दोस्तो धर धर आप बड़े वीडियो बढना शुरू कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो आपको mobile screen पर प्रूफ के लिए ले चलता हो तो दोस्तो अभी हम लोग mobile screen पर आ चुको हैं और दोस्तो यह मेरा alternate channel है तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो watch time है दोस्तो 407 घंटे की watch time है यहाँ पर देखे watch time hours में 407.5 मतलब 407 घंटे की यहाँ पर watch time है लेकिन दोस्तो जब आपको Google Chrome पर desktop mode पर monetization के अंदर दिखाऊंगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको काफी difference देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तो मैं ज्यादा तर इसमें source video ही upload करता हूँ और जैसा आपको बताया कि source video का watch time count नहीं होता है तो चलिए आपको Google Chrome पर लेकर चलता हूँ दोस्तो हम लोग Google Chrome की desktop screen पर आचुके हैं same channel है दोस्तो यहाँ पर आप logo देख सकते हैं मेरे channel का मैं थोड़ा enlarge कर देता हूँ यहाँ पर logo देख सकते हैं दोस्तो same channel है तो दोस्तो अगर आपको actual criteria देखना है monetization का तो दोस्तो desktop mode पर आना है और दोस्तो वहाँ पर आप देख सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पर देखें left hand पर एक dollar का sign आ रहा है तो इस dollar के sign पर click कर लेना है उसके बाद यहाँ पर देखें monetization लिखा हुआ आ रहा है उसके बाद दोस्तो थोड़ा सा screen चलिए मैं आपको zoom कर देता हूँ ताकि यह clear हो जाए देखने में दोस्तो यहाँ पर देख सकते हैं यह 4 criteria है 1000 subscriber, 2 step verification और 4000 hours watch time और दोस्तो आपको zero community guideline stack होना चाहिए आपके channel पर दोस्तो 2 step verification और zero community guideline stack यह आपके hand में है आप मतलब कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कि यह आपका हमेशा green रहेगा और दोस्तो subscriber gain करना पड़ेगा और watch time hours gain करना पड़ेगा तो यहाँ पर देखे दोस्तो जो watch time hours है बिलकुल कम है सीव 18 hours है देखे दोस्तो मैं zoom कर देता हूँ तो आपने देखा कितना difference था वहाँ पर 407 घंटा था और दोस्तो यहाँ पर monetization के जो actual category है वहाँ पर अगर जाके देखते हैं तो दोस्तो सीव 18 hours watch time है जो कि मेरे long video से आया है तो दोस्तो इसलिए subscriber आप gain कर सकते हैं short video बना कर लेकिन दोस्तो उसका जो watch time है वह account नहीं होगा आसा करता हूँ दोस्तो आपको वीडियो यह अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा होगा तकिरपया चैनल को like subscribe और share जरूर किजिएगा धन्यवाद